सवाल नंबर एक, सांस फूलने की बीमारी क्या है और क्यों होती है? सवाल नंबर दो, सांस फूलने की बीमारी की पहचान कैसे होती है? सवाल नंबर तीन, सांस की बीमारी की रोकथाम कैसे कर सकते हैं? सवाल नंबर चार, क्या पेट में गैस के कारण सांस की समस्या हो सकती है? सवाल नंबर पांच, सांस फूलने पर कैसा भोजन करना सही रहता है? सवाल नंबर छह, क्या शरीर में पानी की कमी होने पर सांस फूलती है? सवाल नंबर सात, छोटी छोटी सांस आने का क्या कारण होता है? सवाल नंबर आठ, क्या लीवर में पानी भरने पर सांस फूलने लगती है? सवाल नंबर नौ, क्या टहलने से सांस की बीमारी सही हो सकती है? सवाल नंबर दस, सांस फूलने की समस्या को जड़ से कैसे खत्म करें? चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इन सवालों के जवाब से। सबसे पहले सांस फूलने की बीमारी क्या है और क्यों होती है? सीढ़ियां चढ़ने, मेहनत का काम करने या दौड़ने भागने में सांस फूलना आम है, लेकिन किसी भी तरह की मेहनत किए बिना, दौड़े भागे बिना अगर आपका सांस फूलता है तो यह एक मेडिकल कंडीशन है जिसका इलाज होना जरूरी है। सांस फूलने का सबसे बड़ा कारण बॉडी को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाना है, जिसकी वजह से फेफड़ों पर प्रेशर पड़ता है और फेफड़े ऑक्सीजन पाने के लिए सांस लेने की गति को तेज कर देते हैं। सांसों की गति को बढ़ने को हम सांस फूलना कहते हैं। यदि समय रहते सांस फूलने पर ध्यान नहीं दिया गया तो इसका परिणाम घातक साबित हो सकता है। सवाल नंबर दो, सांस फूलने की बीमारी की पहचान कैसे होती है? दरअसल सांस फूलने की बीमारी की पहचान कई तरीकों से की जा सकती है, जैसे दिल की गति का तेज हो जाना, सांस लेते वक्त आवाज निकलना, गले में जलन और फेफड़ों में जलन महसूस करना, खांसी के साथ खून आना, आंखों में पानी आ जाना, चक्कर आना या फिर बेहोशी महसूस करना, छोटी सांस, घबराहट, लगातार खांसी होना, चेस्ट के आसपास घिसाव, पैर की उंगलियों में सूजन, खराश और सूजन के कारण गले में दर्द, आवाज में बदलाव, शरीर में दर्द और थकान होना। सवाल नंबर तीन, सांस की बीमारी के रोकथाम कैसे कर सकते हैं? इसके लिए आप सांस संबंधी बीमारियों के लक्षणों के बारे में पता करें व डॉक्टर से परामर्श पर दवाई लें। सांस की जांच के लिए एक पीक फ्लो मीटर भी रखें। धूम्रपान, धूल, ठंडी हवा, फ्लू और हर उस चीज से बचें जो अस्थमा को ट्रिगर करती हो। सही वजन, रोजाना व्यायाम और योग आसन भी आपको सांस संबंधी रोगों से बचाते हैं। एयर प्यूरिफायर, इनहेलर्स, नाक स्प्रे और मास्क का उपयोग करें। यह आपको धूल मिट्टी और प्रदूषण से होने वाली सांस की बीमारियों से दूर रखेगा। भोजन से पहले और बाद में हाथों को अच्छी तरह से धोएं। खांसते और छींकते समय मुंह और नाक को ढक कर रखें ताकि इसके कीटाणु ना फैले। सब्जियों, फलों, नट्स, डेयरी और पोल्ट्री सहित हेल्दी डाइट ही लें और व्यापक स्वास्थ्य बीमा योजनाओं का चयन करें जो आपके इलाज के खर्च को कवर कर सके।
सवाल नंबर चार, क्या पेट में गैस के कारण सांस की समस्या हो सकती है? दरअसल कोई भी स्थिति जो हवा या खाद्य पदार्थों के निर्माण की ओर ले जाती है, सूजन और सांस की तकलीफ दोनों का कारण बन सकती है। इसके अलावा आंतों के अंदर मल, आंत्र सिंड्रोम, सिलियक रोग, कब्ज, इलियस, आंत्र रुकावट और गैस्ट्रोपोरोसिस सूजन भी सांस की तकलीफ का कारण बन सकती है। पेट में गैस, तरल पदार्थ या भोजन के निर्माण के कारण सूजन हो सकती है, जिससे भी सांस लेने में तकलीफ या फिर कठिनाइयां हो सकती है। सवाल नंबर पांच, सांस फूलने पर कैसा भोजन करना सही रहता है? दरअसल सांस फूलने की समस्या को दूर करने के लिए आप अपने आहार में सभी पौष्टिक चीजों को शामिल करें। भोजन में दाल, सब्जी, चपाती, चावल और सलाद खाएं। मसालेदार तला गला भोजन नहीं करें और भरपूर डाइट लें। सांस फूलने की समस्या को दूर करने के लिए आपको अंकुरित अनाज का सेवन करना होगा। इसके लिए आप रात के समय मूंग, किशमिश, बादाम, चना आदि को भिगो कर रख दें और सुबह उठकर इसका पानी का सेवन करें और अंकुरित अनाज को खा लें। इससे आपकी कमजोरी कुछ ही दिनों में दूर होगी। सांस फूलने की समस्या को दूर करने के लिए जरूरी है कि आप तले गले खाद्य पदार्थ नहीं खाएं, पौष्टिक खाना खाएं और रोजाना कम से कम आधा घंटा एक्सरसाइज करें, जिससे आपका शरीर फिट रहेगा और आपका स्टैमिना भी बढ़ेगा। इससे सांस फूलने जैसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। सवाल नंबर छह, क्या शरीर में पानी की कमी होने पर सांस फूलती है? दरअसल शरीर में पानी की कमी होने पर सांस लेने के तरीके में भी बदलाव आने लगता है। शरीर की कोशिकाओं को पानी की कमी की वजह से पर्याप्त ऊर्जा नहीं मिल पाती और व्यक्ति निर्जलीकरण जैसी समस्याओं का शिकार होकर जल्दी जल्दी हाँफने लगता है। सवाल नंबर सात, छोटी छोटी सांस आने का क्या कारण होता है? सांस की नली में सूजन या फिर किसी इंफेक्शन या किसी भी वजह से जब ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती तो आपकी सांसें छोटी होने लगती है। यह बीमारी अगर लंबे समय तक चली आ रही है तो अस्थमा, निमोनिया या फिर सीपीओडी के लक्षण हो सकती है। इसके अलावा जिनका वजन जितना ज्यादा होगा उसे सांस लेने में उतनी ही तकलीफ होगी। हम आपको बता दें कि मोटे लोगों को सांस फूलने की बहुत ही ज्यादा समस्या रहती है। ऐसे में थोड़ा चलने या फिर दौड़ने या फिर सीढ़ियां चढ़ने पर परेशानी होने लगती है। सवाल नंबर आठ, क्या लीवर में पानी भरने पर सांस फूलने लगती है? दरअसल लीवर को संक्रमित करने वाले रोग जैसे निमोनिया व्यक्ति को सांस लेने में कठिनाई उत्पन्न करता है, जिसकी वजह से व्यक्ति का सांस फूलने लगता है। लंबे समय तक अगर इस तरह के इंफेक्शन का इलाज न किया जाए तो फेफड़ों में तरल पदार्थ भर जाता है और व्यक्ति को सांस लेने में मुश्किल पैदा हो सकती है। सवाल नंबर नौ, क्या टहलने से सांस की बीमारी सही हो सकती है? दरअसल जो लोग किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधि नहीं करते उन्हें कभी कभार काम करना भारी पड़ सकता है, उनकी सांस फूलने लगती है। इसलिए रोजाना टहलने जाना चाहिए। इसी के साथ आप रोजाना एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, जिससे आपको सांस फूलने की समस्या नहीं होगी। आप योग प्राणायाम भी कर सकते हैं, जो आपके शरीर के लिए फायदेमंद होता है।
सवाल नंबर दस, सांस फूलने की समस्या को जड़ से कैसे खत्म करें? अगर आपको सांस फूलने की समस्या होती है तो आपको गर्म पानी की भाप लेना चाहिए। इससे आपके नाक की नलियां साफ होती है और सांस लेने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होती। अदरक का सेवन शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके टुकड़े को आप चबा चबा कर भी खा सकते हैं या फिर अदरक को कूटकर उसकी चाय बनाकर भी पी सकते हैं। इससे आपके शरीर से बलगम निकलेगा और सांस फूलने की समस्या से निजात मिलेगी। जिन लोगों की सांस फूलती है उन लोगों को चुकंदर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि यह शरीर में आयरन की पूर्ति करता है। इसी के साथ इसमें फाइबर, कैल्शियम, पोटेशियम, विटामिन आदि भी होते हैं, इसलिए शरीर के लिए फायदेमंद होता है। जिन लोगों की सांस फूलती है वे लोग सौंफ का सेवन करेंगे तो भी फायदेमंद होता है। सौंफ में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो बलगम को निकालते हैं और सांस फूलने की समस्या से राहत मिलती है। I hope आपको सारे सवालों का जवाब मिल गया होगा। धन्यवाद।